नमस्कार दोस्तों, इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं ICICI direct के इस वाले ऐप से, यानी कि ये जो नया वाला ऐप है, इससे किस तरीके से आप अपना नॉमिनी देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं कि वर्तमान में कौन सा नॉमिनी है, किस तरीके से नॉमिनी ऐड कर सकते हैं, या फिर जो नॉमिनी आपका एट प्रेजेंट है उसको किस तरीके से बदल सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों को हम लोग करने और देखने का प्रयास करेंगे कि इस ऐप के द्वारा हम लोग किस तरीके से कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो चलिए इस ऐप पर हम क्लिक करते हैं और क्लिक करके इसको हम कर लेते हैं ओपन। अभी यहाँ पर हम पिन डाल करके लॉगिन कर लेंगे। तो दोस्तों लॉगिन होने के बाद में कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने नज़र आता है। आप हो सकता है इस ऐप को पहले से इस्तेमाल करते हो, मैं इसको खास इस्तेमाल नहीं करता हूँ। तो अभी इसको हम जो यहाँ पर हमारा मेनू वाला यहाँ नीचे की ओर दिख रहा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। चलिए हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में अभी जो ये वाला सेगमेंट आपको दिख रहा है, यहाँ पर आप ध्यान दीजिए। तो इसमें हम थोड़ा सा और नीचे की ओर जाते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन क्या मिल जाएगा, एट your service. ठीक है, इस जगह पर आपको कर देना है क्लिक। चलिए हम यहाँ पर क्लिक करते हैं। तो अगर आपका जो मोबाइल ऐप है इस तरीके का आपको इस साइड में यहाँ पर इस तरीके से दिख रहा होगा और आपको थोड़ा सा अजीब लग रहा हो, तो सिंपली आपको यहाँ पर इधर से इधर की ओर इस बटन को सरका देना है। तो ये ऊपर से लेकर के नीचे की ओर एक सिस्टमेटिक वे में यहाँ पर दिखाई पड़ेंगे। किस तरीके से, जैसे ऐसे कर दिया तो अब ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर ये आ गया है ना। अब उस तरीके से ग्रिड वे में नहीं आया है, ये एक के बाद एक आया है। तो अभी यहाँ पर आपको नीचे की ओर आना है धीरे धीरे करके, और सबसे लास्ट वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर आपको ऐड नॉमिनी का एक ऑप्शन मिल जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको कर देना है क्लिक। चलिए हम यहाँ पर कर देते हैं क्लिक। दोस्तों क्लिक करने के बाद में जिस पेज पर आप पहुँचेंगे तो यहाँ पर नॉमिनी 1 में आपका एक पहले से नॉमिनी जो ऐड आपने अगर कर रखा होगा तो यहाँ पर दिख रहा होगा, और नहीं नॉमिनी ऐड कर रखा होगा तो नहीं दिख रहा होगा। सिंपल सी बात है। तो मेरे केस में हमारा एक नॉमिनी है, यहाँ पर हमारा दिख रहा है, उसकी सारी डिटेल यहाँ पर दे रखी है, यहाँ पर वो सारी चीज़ें शो हो रही हैं। अब इसी पेज में आपको और नीचे की ओर आना है। ठीक है, तो वहाँ पर देखिए क्या ऑप्शन मिलेगा। तो जब एकदम नीचे की ओर आप आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको ऐड अनदर नॉमिनी ये ऑप्शन मिल जाएगा। इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे और एकदम नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको डिटेल्स दिख जाएंगी। इस केस में यहाँ पे नॉमिनी 2 लिखा हुआ है, तो यहाँ पर टाइटल आपको डाल देना है। जैसे आप ऐसे सेलेक्ट करेंगे मिस्टर मिसेस, ये जो भी चीज़ें हैं आपको यहाँ से देख लेनी है।
उसके बाद में नॉमिनी का फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, यहाँ पर क्लिक करके आपको रिलेशनशिप डाल लेना है। इस तरीके से आपको ये मिल जाएगा, जो सूटेबल हो वो आपको चूज़ कर लेना है। नॉमिनी का DOB आपको यहाँ से डाल देना है। उसके और नीचे जब आप आएंगे तो यहाँ पर लिखा है प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी, ये ऑप्शनल है, चाहे तो आप डालें चाहे तो न डालें, मैंडेटरी नहीं है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर एलोकेशन परसेंटेज ये डालना बहुत ज़रूरी है। जिस नॉमिनी को आप ऐड कर रहे हैं उसे अपना कितना एलोकेट करना चाहते हैं परसेंटेज में। तो अगर आप मान लीजिए एक नॉमिनी कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है 100%। अगर आप मान लीजिए दो नॉमिनी कर रहे हैं तो आप 50-50 कर सकते हैं, 60-40 कर सकते हैं, 70-30 रेशियो में डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है, ठीक है। उसके बाद में जब और नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा एड्रेस का। तो अगर सेम एड्रेस है तो एज सेम कर दीजिएगा, ठीक है। नहीं है तो यहाँ पर आप इसको हटाएंगे और इसके बाद में यहाँ पर आप एड्रेस को फिल कर दीजिएगा, ठीक है। ये सारा आपका यहाँ पर ले लेगा। एड्रेस में यहाँ पर आपको दिख रहा होगा pin code, country, state, city, ये सब आपको मिल जाएगा। उसके बाद में आप सबमिट कर दीजिएगा। सिंपल सा ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। ये मैंने जो चीज़ आपको बताई है कि वो क्या है कि एक नॉमिनी पहले से ऐड है और आप एक से ज़्यादा नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो आप अनदर नॉमिनी यहाँ पर कर दीजिए। उसके बाद में आप और नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो सिंपली आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर नॉमिनी 3 का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर भी जब आप नीचे की ओर आएंगे तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे अब ऐड अनदर नॉमिनी का ऑप्शन नहीं आ रहा है। कहने का मतलब है कि ऐसा लगता है कि यहाँ पर मैक्सिमम 3 नॉमिनी आप ऐड कर सकते हैं। जैसा कि हमने दूसरा ऐड जब किया था तो तीसरा का ऑप्शन आ रहा था, लेकिन जब तीसरे वाले ऑप्शन को भी हमने यहाँ पे चूज़ कर लिया है तो चौथे का ऑप्शन नहीं आ रहा है। उसके बाद में नॉमिनी ऐड करने के बाद में यहाँ पर Remove Nominee का भी ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो एक नॉमिनी हमारा रिमूव हो गया है, ठीक है। फिर से रिमूव करते हैं तो हमारा दूसरा वाला भी रिमूव हो गया है। अब हमारे पास एक नॉमिनी बचा हुआ है। तो इस पेज में हम सबसे ऊपर की ओर जाते हैं जहाँ हमारी नॉमिनी डिटेल्स हैं। तो अभी हम इस जो हमारा अभी प्रेजेंट में नॉमिनी है इसको बदलने का प्रयास करते हैं और देखते हैं कि ये बदल पाता है कि नहीं। तो सिंपली अभी मेरा एक नॉमिनी यहाँ पर दिख रहा है, उसका फर्स्ट नेम दिख रहा है, लास्ट नेम दिख रहा है, तो इसको मैं यहाँ पे Modify कर देता हूँ, ठीक है। टाइटल में पहले हम यहाँ पर चेंज कर देते हैं, इसके बाद में नेम चेंज कर देते हैं, उसके बाद में जो हमारा रिलेशनशिप है ये वाला ऑप्शन है इसको चेंज कर देते हैं। उसके बाद में यहाँ पर हम DOB change कर देते हैं। DOB change करने के बाद में यहाँ पे जो प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी है ये ऑप्शनल है, इसलिए इसको हम छोड़ दे रहे हैं। आइडेंटिफिकेशन नंबर भी मैंडेटरी नहीं है। यहाँ पर जो एलोकेशन परसेंटेज है ये मैंडेटरी है, तो इसको हम कर देते हैं 100।
ठीक है। और जो हमारा ये एड्रेस वाला है, क्योंकि हमारा सेम एड्रेस है तो इसको हम ऐसे टिक कर देते हैं, तो जो ऑटोमेटिक ये वो एड्रेस ले लेगा जो कि मेरा एड्रेस है, वही एड्रेस मेरे नॉमिनी का भी है, तो इसने इस तरीके से ले लिया है। अगर अलग एड्रेस है तो आपको वहाँ पर मैनुअली फिल करना पड़ेगा। तो अभी क्या इस केस में हम कर रहे हैं कि पहले से मेरा एक नॉमिनी था, उसको मैंने Modify किया है और अभी हम सीधे यहाँ सबमिट करते हैं और देखते हैं कि हमारा चेंज होता है कि नहीं। तो दोस्तों हमने यहाँ पर जब चेंज किया है तो नॉमिनी एडेड ऐसा देखिए यहाँ पर लिख करके आ रहा है और नीचे देखिए क्या लिख करके आ रहा है, you can edit the saved nominee details by clicking on setting personal details, ठीक है। और यहाँ पर हम कर देते हैं इसको क्लोज। अब फिर से चलते हैं अपने नॉमिनी वाले सेक्शन में और देखते हैं कि हमारा चेंज हुआ है कि नहीं। तो सीधे अब हम नॉमिनी वाला जो ऑप्शन है हमारा यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, इस पर करते हैं क्लिक। तो दोस्तों जो नॉमिनी अभी हमने update किया है, जस्ट अभी अभी चेंज किया है, जो मेरा पहले से नॉमिनी था, ठीक है, उसको बदला है, तो ये तुरंत अभी यहाँ पर हमारा चेंज दिखा रहा है। आप करके देखिएगा और जैसा हो आप कमेंट करिएगा। तो मुझे लगता है कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।